अब हम लोग एक्सेसाइज 14.4 कुश्चिन नमबर 3 लेटने हैं यह कुश्चिन कहता है कि निमने लिखेत प्रेक्षणों को आरो ही करम में विवस्तित किया गया है आरो ही करम क्या होता है बढ़ता हुआ करम का मतलब क्या हुआ कि छोटी से बड़ी जंख्या जिसे हमने का 2, 4, 5, 6, 7 ऐसे संक्या को हम आरो ही करम कहता है और इनका माध्यक माध्यक बने तो मेडियन एक्स का मान ग्याद करें अब इन्होंने हम कहा है कि यह संक्या है आरो ही करम में है और इनका माध्यक 63 है आप देखो सबसे पहले हम निकालें कि N कितना है तो ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस N दस है जो कि एक समसंक्या है समसंक्याओं का हमारा माध्यक क्या होता है? समसंक्याओं का माध्यक होता है N बटा 2 V प्लस N बटा 2 प्लस एक वी समसंक्याओं का माध्य अब बलूँए से N बटा 2, दस का 2 क्या होगा? यह हमें माध्यक दे रहा है सवाल में 63 N बटा 2 यानि 5 वी समसंक्याओं कौन सी है? N बटा 2 पांच वी और यह होगी 6 समसंक्याओं पांच वी समसंक्याओं का है? X चती समस्क्याओं क्याओं कई? X प्लस 2 और उनका माध्य क्यास से निकालते है? दोनों समसंक्याओं को जोड़के 2 से भाग दे देते हैं अब देखो मैं क्या करूँगा? वच्चर गणा कर दूँगा? cross multiply कर दूँगा तो यह हो गया 126 equals to x plus x यह नि 2x plus 2 तो 2x किसके बड़ाबर हुआ यह 2 उदर चला गया तो हो गया 124 x equals to 2 हो यह हमारा answer कितना असान सावा था चाज़तर वच्चे x को देखते ही गवरा जाते है अरे भाया यह तो x और x plus 2 है कुछ नहीं मात्यक दिया हुआ है आरोई क्रम में व्यवस्तित क्या हुआ है सबसे बहला काम किया n गी न तो हमने गए n दस है सम है सम संख्यां का मात्यक क्या हुआ है n बटा 2 v n बटा 2 प्लस 1 v संख्या का मात्य मात्यक दिया हुआ था x प्लस x प्लस 2 क्योंकि ये संख्या 5 ही संख्या ये है और 4 संख्या x प्लस 2 है हमें x का मान पूछा था था हमने 1 इसको कर दिया और x का एंसर आके बहुत चोटा सा सवाल, सिंपल सवाल